Hello everyone, CGPSC hacks के यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। current affairs की सीरीज़ में आज हम देखने वाले हैं national games 2023, क्योंकि Chhattisgarh ने इस बार जो है अपना बेहतर प्रदर्शन दिया, इसलिए ये current affairs हमारे लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इसमें हम national games में केवल जो Chhattisgarh का प्रदर्शन है वो हमारे लिए इंपॉर्टेंट है, तो उसके बारे में ही देखेंगे, ठीक है, और national games के बारे में कुछ डिटेल से देखेंगे, ठीक है। तो देखते हैं पहला कि ये जो national games आयोजित हुआ है वो कौन सा संस्करण था, वो सैंतीसवां संस्करण था, ठीक है। और ये कहाँ हुआ था, गोवा में हुआ था, ठीक है। इससे पहले जो हुआ था वो हुआ था gujarat में हुआ था, ठीक है। इसका जो सिद्धांत है national games का, गेट सेट गोवा, ठीक है, 2023 का। ये आयोजन हुआ था 15 अक्टूबर 2023 से 9 नवंबर 2023 तक हुआ था, ठीक है। इसमें भारत के सभी राज्य और केंद्र शासित प्रदेश जो है भाग लिए थे। इसका जो शुभंकर था वो मोगा था, जो एक क्या है, भारतीय बाइसन का प्रतिनिधित्व करता है, ठीक है। इसमें टोटल तिरालीस खेल शामिल थे, ठीक है। तो इतना फैक्ट आपको इनिशियली स्टार्ट याद रखना है, ठीक है। इस बार जो है national games में सात खेलों को जो है नया जो है शामिल किया गया था। उसमें क्या क्या है, फुटबॉल है, रोल बॉल है, गोल्फ है, सेपट सेप कटर करा है, स्क्वेयर मार्शल आर्ट्स है, कलरीपयट्टू है, पेनकक सिलाट है। तो ये सात गेम जो है ना, इसको आपको याद रखना है कि कौन कौन से गेम जो है नया शामिल किया गया, आपसे पूछ सकता है, ठीक है। ठीक है, छत्तीसवां gujarat में पहले ही बता चुका हूँ। अगर हिस्ट्री देखें national games का, तो ये 1924 में शुरुआत हुआ था लाहौर में। ये किस नाम से, तो भारतीय ओलंपिक खेल के नाम से शुरुआत हुआ था, ठीक है। फिर 1940 में जो है इसके नब्बे संस्करण जब आयोजित हुआ तो इसका जो है national games नाम दिया गया था, ठीक है। इसका जो आयोजन करता है वो भारतीय ओलंपिक संघ करता है, ठीक है। और एक चीज़ और बता सक बता देता हूँ यहाँ पे कि <clears throat> जो पहला national games हुआ था वो लखनऊ में हुआ था आज़ादी के बाद, ठीक है। 1948 में आज़ादी के बाद पहला जो national games हुआ था वो कहाँ हुआ था, लखनऊ में हुआ था, ठीक है। इतना अपने को याद रखना है। फिर देखते हैं पदक तालिका, ठीक है, इससे आपसे क्वेश्चन बन सकता है। तो ये टॉप फाइव है, ठीक है। पहला जो पोजीशन पे था national games वो था महाराष्ट्र, ठीक है, कुल 228 पदक के साथ पहला था। फिर दूसरा सेवाएं खेल नियंत्रण बोर्ड था 126 के साथ, ठीक है। हरियाणा था एक सौ बयानवे के साथ, है ना। इसमें जो है मेनली काउंट होता है आपका जो गोल्ड मेडल के हिसाब से जो है आपको क्रम पे रखा जाता है टॉप में, है ना। तो ये आप देख सकते हैं टॉप फाइव का आपको नाम याद रखना है, ठीक है। पहला महाराष्ट्र रहेगा, दूसरा सेवाएं खेल नियंत्रण बोर्ड, तीसरा हरियाणा, चौथा जो है मध्य प्रदेश और पांचवा केरल, ठीक है। ये जे ये जो डेटा है उसको मैंने लिया है ओलंपिक्स डॉट कॉम से, ठीक है, ओलंपिक्स डॉट कॉम से लिया है, और national games जो thirty seven national games Goa dot in से लिया है, ठीक है। तो आप वहाँ पे जाके एक बार चेक कर लीजिएगा, ठीक है।
Chhattisgarh का जो स्थान है, Chhattisgarh का जो स्थान है वो है अट्ठाईसवां है, ठीक है। national games में याद रखना Chhattisgarh का कौन सा स्थान है, ट्वेंटी एट्थ है। Chhattisgarh ने दो गोल्ड मेडल, दो सिल्वर और सोलह ब्रॉन्ज ऐसे करके बीस मेडल जीते हैं, ठीक है। और बीस मेडल के साथ जो है पदक तालिका में अट्ठाईसवें स्थान पर Chhattisgarh हमारा है, ठीक है। ये जो डेटा है आपको thirty seven national games Goa dot in पे आपको मिल जाएगा, ठीक है। तो देखते हैं कि Chhattisgarh ने कौन कौन सा मेडल जीता है। तो सबसे पहले गोल्ड मेडल की बात करते हैं तो भारोत्तोलन यानी कि वेट लिफ्टिंग में एक गोल्ड मेडल जीता है और दूसरा कलारीपयट्टू में है एक गोल्ड मेडल जीता है, दो गोल्ड मेडल जीता है और दो सिल्वर। तो दो सिल्वर जो हमारा आया है, एक तो बार लगाना जिसको हम लोग फेंसिंग बोलते हैं, ये तलवारबाजी का ही एक क्या होता है प्रकार होता है, ठीक है। और कलारीपयट्टू में ही एक हमने क्या है सिल्वर मेडल जीता है। बाकी जो हमने ब्रॉन्ज मेडल जीता है वो बैडमिंटन में जीता है, ठीक है, बास्केटबॉल में जीता है, हैंडबॉल में जीता है, बीच हैंडबॉल में जीता है, मलखम में और कुश्ती में, ठीक है। सबसे ज़्यादा जो हमने पदक जीता है वो कलारीपयट्टू में लगभग दस पदक जीता है, ठीक है, एक गोल्ड, सिल्वर और ब्रॉन्ज के साथ। तो ये आपसे ये भी पूछ सकता है कि जो है Chhattisgarh ने किसमें सबसे ज़्यादा पदक जीता है, तो कलारीपयट्टू में जीता है, ठीक है। और तीरंदाजी में भी हमने एक एक पदक जीता है, ठीक है। एक चीज़ और याद रखेंगे कि जो आपका आज का न्यूज़पेपर है उसमें national games में टोटल पच्चीस मेडल दिखा है, तीन गोल्ड और तीन सिल्वर के साथ। लेकिन यहाँ पे देखेंगे कि जो Chhattisgarh का जो स्थान है वो अट्ठाईसवां है, ठीक है। अगर क्योंकि हमने जो ये वाला डेटा बताया था आपको, ये हमने जो डेटा लिया है वो ओलंपिक्स डॉट कॉम और national games Goa dot in से लिया है, ठीक है। तो अगर CGPSC देगा भी तो ऑथेंटिक सोर्स लेगा, तो आप इसी को ऑथेंटिक मानिएगा, ठीक है। और बाकी यहाँ पे जो दिया है कि Chhattisgarh ने जो है पच्चीस मेडल जीते हैं, तीन गोल्ड और तीन सिल्वर के साथ, है ना। तो आप ये देख सकते हैं, है ना, यहाँ पे काफ़ी कन्फ्यूज़न हो सकता है, लेकिन आप ऑथेंटिक सोर्स को ही मानिएगा भी, है ना। और कुछ अपडेट रहेगा तो हमारे जो CGPSC hacks का telegram चैनल है वहाँ पे आपको चीज़ें मिल जाएगी, ठीक है। तो देखते हैं कि जो स्वर्ण पदक किसने किसने जीता है। तो भारोत्तोलन में जो है स्वर्ण पदक ज्ञानेश्वरी यादव ने जीता है, ठीक है। याद रखना ज्ञानेश्वरी यादव का नाम काफ़ी चर्चित है, उनका संबंध जो है भारोत्तोलन यानी कि वेट लिफ्टिंग से संबंधित है, ठीक है। या और इन्होंने जो है फोर्टी नाइन किलोग्राम वर्ग में ये जो है यह स्वर्ण पदक जीता है। वहीं पे जो कलारीपयट्टू में जो है स्वर्ण पदक मीसा सिंधु ने जीता है, देख सकते हैं कलारीपयट्टू ये होता है, ठीक है। तो आपको जो है इन दोनों का नाम याद रखना ही पड़ेगा, ठीक है, ज्ञानेश्वरी यादव भारोत्तोलन के लिए और मीसा सिंधु जो है कलारीपयट्टू के लिए, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं रजत पदक जो दो विजेता हैं वो कौन कौन है। तो महिला टीम जो तलवारबाजी थी, है ना, उन्होंने रजत पदक जीता था, जिसमें कौन कौन से थे, रीवा बेन्नी, रूपाली साहू, मोनिका साहू और तुलसी मानिक पारू, ठीक है, मानिकपुरी। तो इनका नाम आप याद रखेंगे कि जो महिला टीम है तलवारबाजी में उन्होंने क्या है रजत पदक जीता है। और नोवेल साहू को जो है कलारीपयट्टू में क्या मिला है, रजत पदक मिला है। तो ये दो रजत पदक आपको याद रखना है, ठीक है।
वैसे मोस्ट इंपॉर्टेंट है Chhattisgarh के लिए जो पहला पदक था आकर्षी कश्यप ने लाया था, कांस्य पदक लाया था, ठीक है, ब्रॉन्ज बैडमिंटन खिलाड़ी है, ठीक है। पिछले बार का जो national games हुआ था इसमें उन्होंने क्या जीता था, गोल्ड जीता था, लेकिन इस बार गोल्ड से वो चूक गई और किसमें, ब्रॉन्ज मेडल में वो संतुष्ट करना पड़ा, ठीक है। तो वह क्या है, बैडमिंटन खिलाड़ी है आकर्षी कश्यप, Chhattisgarh के लिए पहला पदक लेके आई थी, ठीक है, ये आपको याद रखना है। वहीं मलखम में जो है मांगडू पोडियाम ने जो है कांस्य पदक जीता है, ठीक है, तो ये नाम आपको याद रखना है, ठीक है। हम हर डिटेल को याद नहीं रख सकते, जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट है केवल उसी तथ्यों को जो है इस current affairs में शामिल किया गया है, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं कि आपका जो national games हुआ है उसमें best player of the tournament male और फीमेल कैटेगरी में कौन-कौन रहा, ठीक है। तो मेल कैटेगरी में याद रखना आप श्रीहरि नटराज जो है वो एक तैराक है जो कर्नाटक के हैं, ठीक है। इन्हें जो है best male player of the tournament दिया गया है, ठीक है, ये आप उनका पदक देख सकते हैं। वैसे फीमेल कैटेगरी में जो है प्रणति नायक और संयुक्ता प्रसेन को जो है best player of the tournament दिया गया है, ठीक है। ये जिम्नास्ट हैं और ये उड़ीसा के हैं, ठीक है, इनका मेडल आप देख सकते हैं, ठीक है। तो ये इतना जो है national games के बारे में आपको देख के जाना ही है, ठीक है। इससे आपका क्वेश्चन बन सकता है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, स्पेशली हमारा Chhattisgarh वाला जो सेक्शन है उससे आपसे क्वेश्चन बन सकता है, ठीक है। तो एक बार इसको ज़रूर देख के जाइएगा, ठीक है। I hope कि वीडियो पसंद आया होगा, और अगर आपको किसी टॉपिक पे वीडियो चाहिए रहेगा तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइएगा कि किस टॉपिक पे आपको वीडियो चाहिए, ठीक है। Thank you so much.